नेशनल सलूट! सलूट! गो मैसन, गो! कुम आन! Come on! Come on! Come on! आया नहीं अरे आजाना कमान, कमान आजाजनीती का बोज धूने वाला एक आथिक अंडर्वर्ड है उस अंडर्वर्ड के हाथों की ये कटपतली था आखरी सालों में तुम्हारा ये पी के आर्व इस राजिय के खजाने से दुगना इस I.E.F. पार्टी के खजाने में है कहूं तो, तुम इसे कितने लोग मानोगे? मरे हुए बुढ़े को गाली देने के लिए मैं लाइव में नहीं आया हूँ, बलकि एक चितावनी देने के लिए, इस राज्य की मासुम जन्ता को गोवर्धन की एक चितावनी, पी के आर नाम का पेड़ गिर गया, बदले में कौन? यही सवाल है, वहां है पांच लोग, इन इन पांचों को तुम्हारे सामने पीश कर दे, मैं लाइव आया हूँ, पहला, पी के आर की बड़ी बेटी, जो राजनीती में सक्लिया नहीं है, लेकिन पी के आर की मौत की वज़े से हुए नए माहौल में, ये एक एहम भूमी का निभा सकती है, प्रिया दर्शनी, प्रि एक एक बऑत में, झाल्मा में, झाल्माः में Hm जो रहुं धोमा, खूल्सक्टीन अए самых आए, प्रियत वर्म अंकल बाबी को कॉल कर रही हूं लग नहीं रहा हूं पताए का है सुबह कॉल किया थब वो मॉम्माई में था भी जी उसने का कि क्रिया करम शुन होने से पहले पहुच जाएगा मैडम पब्लिक को अंदर छोड़ने वाले आप प्लीज अपने सीट पर बैठ जाएए वीडिया को अंदर आने समना किया है ना जी इंस्रक्शन्स भी दे दिया है रियदर्शनी का पहला पती और आईटी कंपनी का मारिक जैदेव की कार एकसिडेंट में मौत हो जाती है उसके एक साल होने से पहले ही जान्मी नाम की दस साल की बेटी की माप रियदर्शनी दूसरी शादी करती है उसका दूसरा पती यानी बॉबी के आने के बाद ही तब तक एक साफ सुतरी इमेज रखने वाले रामदास जी की छवी की धजिया उड़ जाती है रियल एस्टेट गुलमाल, फेक फाइनाइन्स कमपनियां, हवाला, इस तरह की बहुत सारी हेरा फेरी में शामिल है बॉबी उर्फ बिमल नायर, पेके आर पियर दर्शनी और आम जनता नहीं जानती है, ऐसी एक सच्चाई भी है रियल एस्टेट और ब्लैक मनी के अलावा, इस पूरे राजिय को बर्बात करने लाइक एक दुष्ट शक्ती है बॉबी उर्फ बिमल नायर अबने भाई, सलाम कर दो आम सालाम कर दो आम सालाम असलाव वसलाव बॉबरी वहाँ केरल में हाल चल कैसा है? मेडिकल रपोर भी आई नहीं बदोंग वरी अवर्थिंग इस अंडर कॉंट्रोल इस तरह का ड्रास्टिक खदम उठाने की जरूद थी हमारी ट्रेड लाइन्स तो स्मूझ चल रही है नो मैं और देड़ी नहीं कर सकता था अब्दुल कुछ एक महिना पहले पीक्यार में मुझे बुलाया था रियल एस्टेट गोटा ले हवाला इल्लीगल एक्सपोर्ट्स ये सब अन देखा कर दूँगा प्रिया के खातिर लेकिन ड्रग्स वो मुझे मन्जूर नहीं मेरी बेटी का पती होने का पाइदा उठा सकते हो ये मत समझना अगर समझ लिया तो मैं रिष्टा भूल जाओंगा अंदर जो के बागर जाते हैं आई यूएफ को हम क्यों फंड करेंगे मैंगना गूप की फंडिंग अभी बी चल रही है न पार्टी को मुश्किल से चला सके सिर्फ उतना ही पैसा मैंगना गूप का चंडी देता है पीके आर के जाने के बाद आई यूएफ में इस वक्क कोई लीडर नहीं है जो चंडी दे रहा है उससे लट से तीन गुना हम देंगे तो पार्टी हमारे हाथ में आ जाएगी लेट्स कर दब बुल्शिट बाबी केरल की एक प्रिटिकल पार्टी को फंड करने से फेडोर को या मुझे और फॉर दाट मेटर तुभे क्या फैदा है पंजाब, MP, North East, Goa तुम्हारा मैनिफाक्चरिंग डिस्ट्रिबूशन इंफ्रस्ट्रक्चर धीरे धीरे तूट रहा है अन्दाट अब्दूल इसकाटिंग दे बॉल्शिट इन हालात में फेडोर को जो मैं ओफर कर रहा हूँ वो एक सेफ हेवन है स्टेट गवर्मेंट के फुल सपोर्ट के साथ एक वोर्किंग स्पेस ओके माला फेडोरस में इंट्रस्ट है भी तो हमारा प्रपोजल क्या होगा तुम्हारे फंड की मदद से आयुएफ आने वाला चुनाओ चीचाए विच विछ विछ विल थांक्स तो देड़ पीकया Z-Category Drugs केरलत लेक अंचेक दाई लांचे के अनलो सावगरियम ताथ मैं आफ़र और में फलका 8, 7, 9, 21 वूंगा, कृसल मेथ और क्रोकडिल ओके किसके अलावा पुलीस में और विजिलिंस में और तुम्हे तकलीव देने वाले क्राइम ब्रांच के साथ-साथ हर एक डिपार्टमेंट के तॉप ब्रास में हमारे चुने लोग ताथ गॉट परित्मा काफी नहीं है फिड़ोर को कंविंस करने के लिए दो इंपॉर्टेंट टॉजस बेस में आड़ करने होगे 1, केरिल में एक प्रोड़क्शन प्लांट विथ फुल इंफ्रस्ट्रॉक्शर और ट्रांस्पोटेशन फसलिटीज फंड इंफ्लो इनिशियेट करने के लिए ये प्रोड़क्शन प्लांट पूरी तरह अप्रेशनल करके तुम मुझे इसका प्रूफ दोगे यह मत समझना के मुझे तुम पर भरोसा नहीं है बस एक परसनल करजा है समझ लो कोई आठ साल पहले पीकियार के एंटी डिफॉरेस्टेशन ड्राइफ के दौरान नडम पली रेंज में जो मेरी पुरानी टिंबर फैक्टरी थी उसे बंग कर दिया गया उसे रियोपन करना चाहता हूँ हमारा एक प्रोड़क्शन प्लांट उसी फसलिटी में शुरू करेंगे प्रोड़क्शन प्लांट शुरू करने में अगर तुम काम्याब हुए तो उसका पार्टी में जो होल्ड है वो मागना ग्रूप के चंडी की दोस्ती की बचाहसे है और जिस दिन आईउएफ को मागना ग्रूप की ज़रूरत खत्म हो जाएगी उसी दिन उसका पार्टी में इंफुलेंस खादम यार ओन अब्दुल सलाम भाई सलाम अब्दुल इतना बड़ा नेक्सस और ऐसी जगह से और अज़ जगह से इससे ज़्यादा सेफ जले और कही नहीं मिलेगी स्विल्ट आपर कोई प्रॉब्लम हो भी जाय तो वी हव अलमुस्ट एक्लोमीटर आफ सिबलीन बफ़ा दूसरी तरफ जो फिशिंग हाबर है इस प्रुट्टेट बायमेन 24-7 सिर्फ इतना ही नहीं दवे दिस प्लेस बिल्ट स्पाई साटलाइट भी इसकी जोग्रफी पकर नहीं पाएगा तुम जैसे आउटसाइडर को यहां इतनी आसानी से अक्सेस मिली है वेल, कंसिडर इट अज प्रिवनेज बवी सलाम अब्दु भाई सलाम वेल, क्या पाईटसाइड वेल, कि उक्षी से अप्रिवनेज दाउडर के विज़े प्रिवनेज पार और रहें बबी, हम दोनों के तालूकात की वज़गा से में एक बर फिर पूछ रहा हूं यह शुर बाट अवाँड़ दिस क्योंकि फडर से हात में लाया then there's no turning back I know तू विश्वास मत कर रहा तेरे जैसों को विश्वास करने के लिए खोल कर रखा है ना चौवीज गंटे प्रसारत निउस चैनल्स वो जो परस्ते तू वो ही निगल ले मीडिया, डिमोक्रिसी से फेवरिन So guys, this is a once in a lifetime chance for all of us मैं कम इन मैं नौ मजे के मीटिंग के लिए साड़े नौ मजे नहीं आते हैं Take your seat Sorry, ma'am See, spotless reporting is what I want ये करला के political reporting के most important junctures में से एक है Shweta, political parties के bites, ruling and opposition is your responsibility Yes, ma'am Riju, crowd के angles, उनका दर्द और रोना-दोना, that's your thing Madam, film stars भाएंगे ना, तो उनके इंटेव्यूस? उनको हम लास्स प्रियोर्टी देंगे बिकार में शुआफ करते रहेंगे वो लोग या या पोजिशन लीडर्स के कमेंज हम अपने चानल पर क्यों आर करेंगे और फिर साधारन लोगों का रोना-दोना वाइट शॉट में रख कर फिल्म स्टास्क के बाइट्स पर फोकस करेंगे तो स्पॉंसर्स और अट्वडाइजर्स खुश हो जाएंगे 10.30 को है ना मीडिय एंट्री? यू गाइस करी ओन संजीव, एडिटोरिल मैंटर्स और नन अफ यूर बिसनेस मैडम, गोल मेडल विनर इन जर्नलिसम, JNU तुम्हारे सामने बैटे बंदों की दो मेनों की बगार पेंडिंग है उसके सिम्मेदारी चीफ एडिटर की नहीं CEO होने के नाते मेरी है ये एक IUF-funded चैनल है तो इस पार्टी में कुछ भी हो जाए चाहिए कोई ट्राजडी भी हो जाए तो उसको ग्लामरिस करने के लावा हमारे पास कोई आप्शन नहीं है इस सिम्पती वेव को कैश कर गया अगले इलेक्शन में IUF नहीं चीथी तो यू, मी, और नपीटीवी और फिनिश्ट सर, M.I.E.M.S.R का प्रेस रिडिस हाँ जी संजीफ, बॉबबी डेथ रिपोर्ट मेरे पास आ गई है इल्निस इस ड्यू तो ओल्ड एज अब्यूसली, नो अटॉप्सी ओड़ ॥॥॥। So, as I said. Everything. The entire system is in our control, whatever the How much? See, I have to pay off a lot of people, and I have to keep even more on our paydows. The ministers, police officers, excise department How much? जए किकुश। एप्षाउने हिंची नगाला क्षाई टूंडे टूंगे लिए क्वेश्ता कर दूंख प्रेडिर्ज्ट से नगाला कर तूंगे लिए टो घंगें इज़ किम उन्हेंडे कि मैद्ट मैं अजा टूंगे टूंगे कि वीड़ विए ठीटी कि रूंगे इस बद आपने शुक्राइब आपने के लिए हैं, आपने के लिए हैं, और एक रिमोट चांस उसका है, जो पब्लिक की नजर से दूर, अमेरिका में रहने वाला P.K.R. का लाडला दूसरा बेटा, अंग्रीज सी बाभू जतिन रांदास का, बट लाइक रिमोट पॉसिबिलिटी है, प्रैक्टिकली स्पीकिंग सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी एक्टिंग सीम महेश्वर्मा की है, महेश्वर्मा, आई यूएफ का सबसे मजबूत पुल, आपस में लडने वाले पार्टी वालों के बीच का पुल, परेशान करने वाले गडबंधन पार्टियों का पुल विरोधी गडबंधन आर्पी आई और आई यूएफ के बीच समझाते का पुल, ऐसे पुल के उपर पुल बेटी, च्रिता को आग तो जतिन को ही देना है ना, तो क्या तुमने उसे कॉंटाक्ट कर लिया, उसका मूबाल तो स्वीच ओफार है, किसी केंपें ट्रिक पर गया है, ऐसा वोईस मेसेच छोड़ा हुआ है, आग में दोंगी, नगर बेटियां, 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 जैसा तुम चाहो, वरम अंकल, यहां पिताचे को देखनी कोई आए या ना आए, लेकिन वो नहीं आएगा, अब जो कहने जा रहा हूँ, वो इन पांचों में से सबसे खतरनाक है, अपना फन पहला कर इस टेट की रक्षा करने, या फिर एक दंशे मिटाने की ताकत रखने वाला किंग कोबरा, पिछले 6-7 सालों से इसका नाम उभर कर बाहर आया, और जंता के दिल में अपनी जगे बनाई, आम तोर पर पार्टी के सदस्यों से कोई खास लगावना रखने वाला P.K.R. सिर्फ इसे हर पार्टी मीटिंग और सम्मिलन में ले जाकर एक क्राउन प्रिंस की तरह पेश किया है, किसलिए? पिछले 35 साल से P.K.R. जिस नेरुम बली चुनावक शितर से लड़कर जीता करते थे, पिछली एलेक्शन में इसके लिए खाली कर दिया. किसलिए? ये कौन है? कहां से है? कोई नहीं जानता. पहले एलाक और अफगानिस्तान में पोस्ट वार रिकंस्ट्रक्शन का काम कॉंट्राक्ट लेकर चलाता था. ये मेरे डाक वेब रिसर्च के सरीए ब पही रावन है. इसलाम इसे इबलीस कहता है. इसायों में इसका सर्फ एक ही नाम है. लूसिफर. स्टेफन, तुम्हें जाके रामदास को देखना होगा. कहते हैं गुजरे हुए लोग दास हंसकार तक जीवीत रहते हैं. जिनें मिलना है उन्हें मिलने के बाद ही इड़ा करना चाहिए. को मैं सर्फ गो मैं सर्फ स्टेफन अंकल जा रहे हो? रोजी भीटिया, तुम यहां कैसे? रवी, बारिज चैनल से पहले, रोजी को लेकर फॉरान आश्रे पहुंचाओ. अंकल, तुम भी आओ ना? रात को कहानी सुनाने के वक्त से पहले मैं पहुंच जाओगा. फिर रहल तुम्हें जाओ. जाओ. स्टिफिन जाओ, जाओ रहे हैं ना? सिर्फ एक गाड़ी काफी है. उतने ही लोग जो एक गाड़ी में जासेते हैं. जाओ. स्टिफिन जाओ. स्टिफिन जाओ. अपनी विदेश यात्रा वीच में रोग कर अपने स्वर्गिय नेता को श्रदांजली देने के लिए आ रहे हैं वित मंत्री पी के पितांबर. अब कहाँ जासकता है कि देशबर्ग के सभी बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स आ चके हैं. गरीम का मसीह, साफ सुत्री राजनी का रख्वाला, पी के आद को अंत्र श्रदांजली देने के लिए लाखों लोग सुनामी की तरह राजनी में पहुँच रहे हैं. आज तर किसी नहीं ना देखिए ओ, ऐसी एक बहुत बड़ी विदाई जन्ता आयूएफ के इस महान नेता को देने वाली है, इसमें शक्की कोई गंजाइश नहीं है. कट. ओके है न? सर जी, आप कहें तो स्टीफन को ही नहीं, मैं इसम असी को भी रोग सकता हूँ. अगर उस मैडम जी की बातों में आकर हम इस जहमेले में पड़ेंगे, तो एतने लोगों के सामने शायद हमारी नाग कर जाएगे, उसकी जरुवत है? अरे तू ऐसा बोलेगा तो? एक तरकीई बैजी. क्या तरकीई? परामिनिस्टर दा चॉपर अभी लैंड वा है, उनको यहां पहुंचने में एक केंटा लग जाएगा, इसी बानने में ब्लोग कर सकते हैं, फिर किसी वी रस्ते से स्टीफनिया पहुंच नहीं पाएगा, बोलिये? अच्छा, ऐसे ही कर पहुता हूँ, मुफ तुमैं आइडिया देने ही नहीं चाहिए, उए, मुफ मुफ, मुफ, लाष्प देखने के लिए भी इतनी भीड, शालो को कुछ कम ही नहीं है, बोगे, बोगे, सर, स्टीफन की गाड़ी अप्रोच रड़त पहुंच कही है, सुर्प यिए, जरसे हम गाड़ी अग्या नहीं जा सकती, पी-म का कौनवय आरा है, प्रोटो काल, एम की जाती, सिर्फ काड़ी नहीं जा सकतीλά, नहीं पैदल तो जा सकता हूँ, कि अष्णrounded ही किлиigns है उ tark dollar किसकते रपारहएंगोर qué। कि अब्हां चीफनखनाशे यूट से उीफनखनाशे पारी युट अच से बनाशे लड़S कि अप्रुब अमुट प्रा अ साphones, हैाjà कि इनुक उयरा है। यह कैसा शुर्ण प्राइम ने सिर्ट पहुच गे नो पुमस्टे तो बहता होता है स्टीफ स्टीफ ग्रामान्श करीज़ ख цвет कर दो ल기 दोगauth बंड मरा कर वार गार एdव बंड दोग बंड हो थी बंड मरा कर दोगा खड मरा कर भार लूग्न साथ Refe सबसे हुग क्जीज गार मैंने बहुत कोशिश की बेटी, लेकिन रोक नहीं पाया तुम चर्च में जाके अच्छे से प्रे करो, स्टीफन जओ सीफन, एक एमचेंसी मीटिंग बुलवाई है, फिलाल सीएम मैं बन जाओ यही सभी का अभिपराय है, और उमीदे तुम्हें को अतरास नहीं होगा, जिता मैं रखने दीजिए वर्मजी, जलने तो दीजिए, फिर दिखेंगे, गुजरी हुए जमानी को अलविदा कहने के मौके पर आने वाले जमाने की एक जलक आशान्ती तट पर देखने को मिली, इतिहास में शायर यह नहीं बात हो सकती है, कहां जा सकता है कि पहले बार स्त्री सामानता दोलन के हिस्से के रूप में, आज पीके रामदास की बेटी और उनकी राजमेतिक वारिस कहलाने वाली प्रिया दर्शनी रामदास ने आई-उ-एफ के स्वर्गिय महान नीता और के मुख्यमंत्री पीके रामदास के चिता को आग दी, जन्न सागर और अरब सागर के बीच जिसका अंध हुआ, वो केर्ला के प्रिये पुत्र होने के साथ साथ एक युग थे, भारत के राजमेतिक नेताओं के सानेतिया में हुए, इस दास अंसकार के आई-उ-एफ के भावी नेता, स्टीफन थॉमस की गयर साथ ब限़ की की प्रिया मौजूआियानि ही थायर प्रिया मौजूप प्रियार आप मौज़ए अंप।्ध स्टीफ होने ही थे खावी आप है तो पीली, तोना है युझी सरली है तोना है नत था जैका ने की प्रिया आपिस दिसक्रताइण वाती है इता पता ना कहा चल जाद रहा तू अब तक घर ना गई लो बाद में जाओंगी इल दूद बच्चा के दूद पिला के ही सोवेती जी खा बेटी बाद में गोली समय पे खा ली है अच्छा से पढ़ा बेटी यी बेर बढ़िया नंबर आवे के चाहिए पढ़ा बेटी नीन लागी था हमरा के बताई हां तीचर मेडम बच्चा लोग के अच्छे से बढ़ाई ठीक बाँ एई सोना माथ अब की बार फेल हो गई ता बस अब है इता तू लोग सोई नाई आई नीन नहीं आवाथ अच्छा देवी ला बेटी पीला मॉसी तोरा के और कुछ चाही का बेटी दू दिन में बच्चा पैदा हो जाई जुरूर हो जाई हम देवी मां से पाथना कर अब तो किदर लागी का नहीं रोजी और रवी कहां बाद कहानी सुनने के लिए गये हैं ओ तो कहानी सुरू हो गई सटीफन नंकर आज की कहानी सुनाओ एक इश्वर की कहानी सुनाओ कौन-कोन है वहां सब लोग यालोग भई और मुकेश और बाकी की लोग पास महीं है तो वहां से जरा हटकर बात करने को दे हैं अरे भाई पास मतलब बहुत पास भी नहीं है किसी जमाने में गहीं पर एक एक इश्वर रहा करते थे उस इश्वर के बच्चे थे बड़ी सेना थी गुण गाने वाला परियों का समूग भी था एश्वर के मंत्रिगण सब के सब बहुत ही लालची थे एश्वर को सभी लोग बहुत पूछते थे इसलिए किसी ने कुछ नहीं कहा सोरी, सोरी एव्रीवन पर मेकिंग यौल वेड वर्मा जी हाँ हाँ तो बर्मा जी है हमारे आक्टिंग चीफ मिनिस्टर हाँ और कौन-कौन है लिस्ट में मोबी, हमारे फंडिंग का क्या हुआ पका तो है ना आइस्ट यू प्वेस्टिन और कौन-कौन है नहीं लिस्ट में पिएस पितांबर फाइनस, सदानंद क्रेव विभाग, विजय कुमार मेनन ट्रांसपोर्ट और फिलहाल हम ये कबिनेट पर खास्त करेंगे और गवर्नर सिमिल के चुनाव प्रीपोर्ण करने के एक ट्वेस्ट करेंगे अगर एक सावा बाकी है ना मोबी, तो इस तरह अचानक? नो, इस सिंपती वेव को कैश करना है वर्मा साब, अगर अगले पांच साल मुठी में करने है, तो यही एक रास्ता है, तभी फंडिंग मिलेगी कौन है ये नया फंडर? आम खाईए सर, गुठली मैं गनूंगा एक बात कहूं, मिस्टर विमन लायर, आप पार्टी के MLA नहीं हैं, पार्टी के प्राइमरी मेंबर तक नहीं हैं, अभी तक आपकी बात हमने इसलिए सुनी, क्योंकि आप PKR के दामाद हैं, जन्ता के सपोर्ट के साथ, उनके कदम से कदम मिलाकर चलता आया हूं में आज त एक फुट लंबा काला पाउस लेकर गुमना ही काफी नहीं है, जहां खड़ा होना चाहिए, वहां खड़ा होना होगा, जहां बोलना चाहिए, वहां बोलना ही होगा, ना में कोई MLA हूं, ना ही पार्टी मेंबर, लेकिन पितामबर, पिछले चुनाफ के वक्त, तुम्हार प्रचार के लिए PKR के कहने पर 10 करोड दिये गए थे प्रिय दर्शनी इंफ्रा रियालिटी कमपनी से जो मेरी कमपनी है कोई सबूत है जरूर है लेकिन दिवार पे जो लोग मेरी बातों से सहमत हैं वो यहां बैठ सकते जो नहीं है वो जा सकते असा नमस्त देखो दो गोंचू कैसा बैठा है हम गयर जरूरी लोग एके कर जाने लगे अब साफ सफाई का टाइम है बढ़िया सफाई होगी पीता अंदर अभी अभी मीटिंग चुड़के चला किया लगता है कुछ गडबढ़े अइसे में एक तिन इशर कुजर गए इतने दिनों से मसीहा का किरदार निभाने वाले शैतानों के हाथ में आ गई सत्ता अब जल्द ही जो चुनाव आने वाला है उसमें आई उएफ मुकाबला करेगा बिना किसी सहीयोगी दल के अकेला ही मुख्यमंत्री के रूप में जिसे घोशित करने जा रहा हूँ वो इनसान कोई फेक सियासती नेता नहीं है बीके रामदास नाम के महारती का अपना खून है घबराये मत प्रिया नहीं हम दोनों ही सत्ता हासिल करने की चाहत नहीं रखते हैं अगले चुनाव में लीड करने जो जा रहा है इस राज्य ने जिसे नहीं देखा लेकिन हमेशा जिसके बारे में जानना चाहा वो पीके रामदास का एकलोता बेटा है जतिन रामदास यहां बैठे हर एक शक्स को उनके लाए गौदा और अब जितना मिल रहा है उससे तीन गुना पैसा है I mean, funding of course अब लुब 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 इस तरह लुब राज इशर को मार के इशर का अपना राज कहलने लगा This movie encoded by DesireMovies.shop बॉबी, सीफन को हम नजर अंदाज नहीं कर सकते उस आश्रे के जरीये उसने जनता की दिलों में जगे बनाई है वो कोई छोटी मोटी जनसेवा नहीं है लावार इस बच्चों का आश्रे है वो बिन बाप के बच्चे पैदा करने वाली औरतों का आश्रे डॉक्टर, नर्स, मिडवाई, बच्चों की देख बाद कोई छोटा मोटा की लड़ी नहीं है अबल नमबर का चोर है राजनीती के कार्य करता और नेता के मीच क्या फर्क है पता है बता हूँ इन मसाला फिल्मों में जैसे हीरो का इंट्रड़क्शन करते हैं न इक कार्य करता को हटा के दूसरे को ला सकते है फिर पीछे भी कर सकते है लेकिन जो धरीये से निकल कर आता है वो नेता है उसे हटाने के लिए बलवल नहीं चाहिए बुद्धी चाहिए तांक्स स्वीठाट वर्मा सर आप मसाला फिल्मे कुछ ज्यादा ही देखते हैं न और नहीं तो क्या मैं जिर्फ मसाला फिल्मे ही देखता हूँ अच्छे अच्छे आइडिया मिल जाते हैं कि कहा ताली मिलीगी और कहा गाली मिलेगी अप मुद्धे पर आईए बात को समझने की कोशिश करो बॉबी एक बार स्टीफन को बुलाते हैं उससे सारी बात बोलेंगे और समझाएंगे बॉबी अगर उसने समझ कर हमारा साथ दे दिया जैसा हम कहते हैं वैसा कर दिया तो जैसे मास लीडर से हमारा ही फायदा होगा ना आपकी मरसी लेकिन जो मुझे बोलना है खुलकर बोलोंगा बोल दो लेकिन थोड़ा ढंक से बोलना कर दो मादा अबस बखूब कर दो कर दो कर दो कर दो सर स्टीफन आ गया तू स्टीफन बैठो कुरसियां टूट गई है पुरानी है ना सिर्फ आदर्श का भाशन जाडने से फंडिंग नहीं मिलेगी इस ओफिस में नए कुरसी और टेबल खरीदने के लिए भी दूसरों से मदद लेनी पड़ीगी एक जन सेवक के कमरे की कभी न टूटने वाली कुरसी उसकी खुद की कुरसी होनी जाही है क्योंकि वो इस कमरे में बैठने के लिए नहीं आया इस हैमियत की चानकारी उसे रहेगी लगो सेर आ स्टीफन जानते हो न पीके आर का दर्दनाग देहांद पार्टी के लिए एक नुकसान दायक हाथसा है इन हालात से पार होना है तो हम सबको बुनियादी तौर पे बदलना होगा तुम तो जानते ही हो उत्तर भारत से दक्षिन भारत में भैलने वाली सामप्रदाइता की आग अब लगता है जल्द ही केवल को भी अपनी लप्टों में समाल ले जाएगी इसे रोकना है तो हमें पैसों की सरूरत है बहुत सारे पैसों की फंड्स की बात है ना फंड्स तो है मैगना ग्रूप के पार्टी फंड की मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी रामतास जी ने मुझ पर सौपी थी मैं जानता हूँ फंड्स काफी है आरे बोर्ड है मैगना ग्रूप जैसी मामूली कंपनी के सामने हाथ फैलाना होगा आई यूएफ जैसी 150 साल पुरानी नैशनल पार्टी की कैराना यूनिट को भगवा सिना को फंडिंग देने वाले बड़े बड़े लोग है और भगवा को उखारने के लिए हम लाल की मदद लेंगे तो मेरी इमानों ये स्टेट हमें माफ नहीं करेगा आज की परिस्थिती में मैगना ग्रूप जितना देता है वो लेकर सिर्फ पार्टी का काम का चलाना काफी नहीं है खतरनाक सियासती जंगे लड़ने के लिए हमें बड़ी फंडिंग की ज़रूद पड़ेगी चुना भी किसी जंग से कम नहीं है मतलब किसमत का हो या कुछ और मैगना ग्रूप के बदले में बॉबी ने एक नए फंडर का इंतजाम किया है थोड़ा उन्नीजबीज करके कुछ बातों को नजर अन्दास करना होगा क्योंकि वगवान कृष्णो ने जो कहा है वो हम याद करेंगे लक्ष मार्क से भी ज्यादा महरपून है कौन है यह नए फंड देने वाले फार्मासिटिकल बिजनस पे है वो लोग कहां पर बेस्टे थो आँ गोवा मॉंबाई प्रिया जानती है इसके मारे में니 lifts ना काफी है प्रिया जान जाएकी वोवा मॉंबाई फार्मासिटिकल्स क्भक्रश अलाँ देवो 스्रिफन मूंदीस ट्रग्स ही है बवी स्टीफन, यस ड्रग्जी है बॉबी सारी बात है खुल कर कहने के लिए ये मीटिंग है छुपाने की क्या ज़रृत स्टीफन रुकावाट मत बनो या हम सब साथ में रहेंगे तो तुम जो चाहाओ लिए बॉबी दे देंगे मैं जो चाहता हूँ वो देने वाला ये कौन होता है वर्मा साथ मैं इस पार्टी में सिर्फ एक आदमी के कहने पर शामिल हुआ हूँ रामदास जी के और आगे भी किसी की बात सुनूंगा तो सिर्फ रामदास जी की बात सुनूंगा स्टीफन तुम्हारे सर गए उनकी बात गई तब मैं हूँ और मेरी बात है कौन देता है ये नहीं कितना देता है यही माईने रखता है हमारी आई उएफ पार्टी के लिए वर्मा जी आई उएफ नेर्कोटिक्स फंडिंग एकसेप्ट करेगा तो उसका अंजाम ये होगा कि यहां की नई प्यूडी की नसों में ऐसा नशाब आएगा जो हमने आज तक सुना भी नहीं होगा आज हर कैमपस में स्पोर्स अकैडमी में फिल्म के सेट्स पर खुफिया तार पर जो चलता है वो कल खुले आम चलने लगेगा सिर्फ इतना ही नहीं ड्रग कार्टल्स यहां जो करोडों और्मों कमाते हैं वो ड्रग मनी सीधे जाकर बहुँचती है अलग-अलग टरेर्स ट्रूप की जेबो में जो मेरे करीबी हैं मैंने उनसे पहले ही कहा है नार्कोटिक्स इस डिर्टी बिजनस पी के रांदास नहीं है आखिर तुझे कौन बचाएगा स्टीफन, स्टीफन वर्मा सहब अच्छाई और बुराई के बीच की जंग को इस सियासत कहते है यही जूट हम परसों से लोगों को बेचते चले आ रहे जंग अच्छाई और बुराई के बीच नहीं है बुराई और बुराई के बीच है बड़ी बुराई और छोटी बुराई के बीच है यह बड़ी बुराई है यह काम स्टीफन नहीं करेगा ना ही ये करेगा आयूएफ को फंडिंग करने वाला मागना ग्रूप का चंडी नहीं होगा अब पार्टी फंडिंग विल बी कंट्रोल बाइ मी फ्रम हेर उन इसलिए अगर मैं चाहूँ तो NPTV के financial issues ठीक कर सकता हूँ लेकिन उसके बदले तुम्हें और चैनल को एक काम करना होगा बताओ बोबी स्टीफन के खिलाफ smear campaign जितनी चाहो घटिया strategy यूज़ कर सकते हो बट यू आफ तो स्टार्ट इमीचिटली स्टीफन थॉमस जैसे इंसान के खिलाफ बिना कोई वजह इस तरह के कोई smear campaign करना मतलब संजीव पैसों की जरुड़त मुझे नहीं NPTV को है यू आफ बेगा आफ सो यू पाँ पी दे चूज़र शॉट यू पाँ पाँ नियूस अब्ट राफ यू अपाँ पाँ जासा लीड है वह नहीं जानना है एक लोग हिंदुओं के लिए मही रावण है इसलाम इसे इबलीस कहता है इसायों में इसका सिर्फ एक ही नाम है लूसिफर इंट्रेस्टिंग येस येस मैंने तुम्हारा नाम सुना है ये वेरी गुड़ है इस जॉब लाइव रिपोर्टिंग न्यूस आड़े बेच सब मैंने दिखा है सच कहों तो तुम इतने पॉपिलर हो इस वज़े से और कोई बैक्ग्राउंड चेकी है बेना मैंने एगरी कर लिया तुम्हारे पास जितने भी सबूत है वो और I.U.F. के बड़े-बड़े नेताओं के खिलाफ प्रश्टाचार के एविडेंस ये होगा हमारे नए चैनल लाउंच का इंपॉर्टन शो अब बिग एक्स्क्लूसिफ तुम्हारे पांच लाग फेस्बुक लाइव से भी जादध एफेक्ट मिलेगा जब तुम्हारा इंटर्व्यू पब्लिक टीवी बेर होगा बड़े होगा बाइदो वे एंपी टीवी की कॉंपटेशन में ये जो नया चैनल तुम शुरू करने वाले हो पब्लिक टीवी इसके इंवेस्टर्स वगरा वेल, यू सी, अस तुम्हारी इंकम बगरा कैसी है शिक्स डिजिट सैलरी ड्रॉट करने वाला एक टेकी था मैं अचाना के एक दिन, आई गॉट ए रेविलेशन वो भगवान गुद को मिला था ना, उसी तरह नौकरी से रिजाइन करके, आई स्टाटे डिवोटिंग मैसल तो मैं रियल वग और तुम्हारी फैमिली वगरा पिताजी बचपन में ही गुसर गय, मा कोई आट साल पहले ओ, दाट, मेरी बीवी और बच्ची है शी लेफ मी, फोर हर ओन गड़ा, उट से मेरी लाइफ एतनी सेफ नहीं है, यो नौ बेटी से तो मिलते होंगे नहीं, मेरी बेटी से मिलना, मेरी बीवी को बसा नहीं है मेभी शी सी राइट, नो, शी सी राइट मैं एक अच्छा रूल मॉडल नहीं हूँ सच्चाई की खोज, एक करियर ओप्शन नहीं है ना? वाइब से अलग होने के बाद कुछ दिनों में, I, I had a breakdown. तब कुछ दोस्त जवर्दस थी, मुझे एक mental hospital ले गए. वहाँ से जब लॉट कर आया, तो मेरा कोई नहीं था. It's rolling, बोल से चाओ. हाँ, yes, yes. ये I.E.F. को finance करने वाला Magna Group of Companies है, सब जानते हैं. N.P.D.V. के ex-employee Riju को तो पता हो गई. But who is backing Magna Group? इतनी बड़ी funding करने के ताकात रखता है, ये Magna Group का चांडी. Magna Group यहां का बहुत ही popular brand है, ना? Finance, timber, steel, gold, yes. Gold, that's my point. Riju, तो में कुरेशी अब्राहम गाएं के परहे में सुना है? पूरी दुनिया के डाइमेंड और गोल ट्रेट को कंड्रोल करने वाला है इन फेमोस नेक्सस. They are backing Magna Group, and hence, D.I.U.F. Mogambo, गबबर सिंग जेसी कहानी है ना, ये सब? No, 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 no. They exist. Just, दुनिया की सभी जग़ों में उनकी प्रेसेंस है. Like, like the Illuminati. Mr. Govardhan, मेरी दल्चस्पी Illuminati या Mogambo के बारे में नहीं है. Stephen, Stephen Thomas, उनके खिलाफ क्या क्या evidence है तुमारे पास? वो बताओ. Yes, Stephen, Stephen Thomas. I know who he is, लेकिन उनके खिलाफ मेरे पास कोई सबूत नहीं है. मेरा मतलब, क्या? तो फिर क्यों जिन फेस्बूप में लाइवा के वो इबलिस है, लिउसिफर है वगरा का? Govardhan, I really don't have time to waste. You won't be disappointed, Mr. Riju. Mr. Stephen Thomas के खिलाफ सबूत नहीं है, मैंने इतना ही कहा. But Bimbal Nair, I.U.F. का वो कप्तान जो पार्टी का मेंबर तक नहीं है. उसके खिलाफ मेरे पास इंक्रिमिनेटिंग एविडिन्स है. याज प्राइम टाइम में ब्रेक करेंगे, सर। इससे सेंसेशनल. इसके अलगोई गॉपिस है दुमाने पास? नहीं, सर। यही औरिजनल है. आपको दिखा कर... हाँ, गुद, गुद. Okay, leave it with me. मुझे से स्टड़ी कर दे दो, I will reward. लेकिन, सर, हम लोग... मैं बताता हूँ, रिजो. यूँ, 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 गॉएड. Okay, सर. Hmm. Bobby, we have a problem. holds लेकिन. Och. K यूुँ, गुँ. कि झाल… कि युँ, भ्वाद एड़ी? कि तूदाना, जूँ, लोगदाना! मज़े शोर्दो, शोर्दो, लिम्मी, सच्छाय के जीत होगी. कि को हमें, जे में पहले होते हैं. अबें करें! अबें अबें करें! अबें शोर्दो, हमादें! बोबी, मैंने पुरानी तिम्बर फैक्टरी की साइट पर एक टीम भीची है साथ में कुछ चीजे भी वोट? कैसी चीजे? नथी मेजर, कुछ एक्विपमेंट्स और केमिकल्स, अफलोड करवा लो वो, इतनी जल्दी करने की ज़रूरती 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 का बेटा विनायक, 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 वर्ज पूरा कर दिया, ये कहने का हग तुमें नहीं है, स्टीफन, वो हग ईश्वर का है, सिर्फ ईश्वर का, अपने लिए मैंने कोई भी खुआइश मन में नहीं रखी है, फादर, रही बात रामदास जी के ऐसानों की, वो उनके मौत के साथ ही खत्म हो गई, स्टीफन, पाटी ने जो भी कहा, उसे हम बिना संकोच मानते चले आए, लेकिन ये ऐसा नहीं है, रामदास जी ने जो भी शुरू किया, उसे किसी के भी हवाले करना हमें मन्सूर नहीं, तुम्हें हमारा साथ देना होगा, हमारे दल को तो इस वक्त एक मार्ग दर्शक की जरूरत है, नारायन भाई, फादर भुझे किसी काम से बाहर जाना है, मैं चर्च में आके मिलता है, तुम्हें जाओ, प्रेज द लोड़, प्रेज द लोड़, प्रेज द लोड़, गॉड़ ब्लेस, सब लोग खाना कर जाईएगा, हलो यह जो कुछ भी कहने आये हैं, तुम सुनना, हम अपने रास्ते जाएंगे, वो अपने रास्ते, रात को इंजन का आवाज आया रहा साहब, वो कोई 15-20 लोग रहें, जीप, ट्रक और उमाटी उठाये वाला गाड़ी होता है न, वो भी रहा, वो लोग के हाथ में तलवार, बंदूग, चाकूई सब रहा, वो सब अलगे भासा में बात करत रहें, वो बाहर के लोग रहें साहब? तुम लोग कौन हो यहां क्या कर रहे हो कौन अबे तू यहां चाहिए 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 इस प्रापटी को गॉर्मेंट नसील किया है किसकी जाज़ते तुम लोग अंदर खुसा है अरे बहरा है क्या जाले काल भाग हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है तुमने वहां क्या देखा बताओ स्टीफन स्टीफन वो नहीं है जो हम समझते हैं हुआ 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 है हुआ हुआ है अगर तुम सच कह रहे हो तो स्टीफन को रास्ते से अटाने के लिए यह काफी है वर्मा साहब अगर तुम रुको स्टीफन मैं सर से पूछता हूँ वहां कुछ भी नहीं है सर एक किलोमेटर तक वहां असपास में कुछ भी नहीं मिला बुलिट केसिंग वेपिन्स मेटल डिटेक्टर यूस किया था सर नथिंग अप्सलुटली नथिंग फॉर्ड मदन प्रकाश मदन प्रकाश सर पुलिस वाले के आपके लिए तरने गए गुद्रे हो गये यह डेड़ बॉड़ी नहीं निशान भी नहीं गटर साफ करने वालों के खाके अलग अनिमत है यह कोई मीडिय वाले नहीं वरना हमारी तो ना कर जाती हुआ जो भी करो यह स्टीफिन पकड में नहीं आ रहा है कोई आइडिया है आपके पास उसके बारे में अगर कोई कोई जानता है तो वो है प्रिया प्रिया उससे बहुत ज्यादा नफरत करती है उस नफरत की वजा जान जाए और वो कौन है यह जान जाए तभी कुछ कर सकेंगे एक ब्रमास्त्र है अगर और कुछ नहीं चला तो मैं वहीं चलाऊंगा आलोक मैं तुम्हारे बारे में ही बात कर रहा था मैं वहीं तो कि इस दुम्हारे बात करेंदू मा, मा को मानसिक दनाव था पिताजी के सियासती जीवन के उतार चड़ा जीर जाना, इन सब का असर मा पर पड़ा था लेकिन सबसे ज़्यदा पिताजी को लेकर मा के मन में शक मा की विरुवत को नुजर अंदास करती, पिताजी स्टिफन को घर में लेकर है आपको किसने कहा था इसको यहाँ पर लेकर आने के लिए ये जिसका है उससे लेजाकर वहीं छोड़ दीजे मेरे जीते जैसा नहीं हो सकता बस एक छोटा सा साहरा देने के लिए ही तो कह रहा हूँ वो भी तो प्रिया की तरह ही मासूम बच्चा है इस पर जो खर्चा होगा उसका भी मैं इंतिजाम कर लूगा मैं कुछ नहीं सुनूंगी स्टीफन एक साल तक हमारे घर में रहा मा उस वक्त बेट से थी मा के नाम आनने पर भी स्टीफन को घर में रखा यहीं गलती होगे विदाजी से और उसकी सजा वोगत रहे थे मैं और मा मेरे आंसुओं को और मेरे बच्चों के आंसुओं को देख यहां किसी का मन नहीं पिगलेगा मन पिगलना है तो लोगों को रोना होगा नहीं तो बच्चलन औरतों को बच्चा पैदा कने के लिए खोल के जो रखा है ना अबलाओं का सेवा घर आश्रे आश रहे, वहां के लावारिस बच्चे उन्हें रोना होगा, कौन है, कहां से है, किसका है, कुछ भी मत पूछो, कुछ भी मत बोलो तुम खाओ बेटे हर रोस मा का रोना सुनने के बाद ही, मैं सोया करती थी जदिनको मेरे हाथ हमें सौब कर, मा चल बसी जीफ मा के अंतिम संसकार के वक्त, पिताजी आगे, बहुत रोर रहे थे उस दिन भी, मुझे पास पुला कर उनका पहला सवाल स्टीफन कहा है प्रिया तो मैंने पिताजी से कहा स्टीफन जब तक इस घर में रहेगा तब तक मैं कुछ भी नहीं खाऊंगे आखिर में, आठ साल की लड़की की जिद के साब ने, बीके रामदास को हार माननी पड़ी और स्टीफन को कहीं और लेकर गए रैशनली इसे जिस्टिफाई नहीं कर सकते हैं बुट, I just hate him मा की मौत उसकी वज़े से हुई यही मैं आज तक समझती हूँ पीपल नेवर डाइ बेली बॉन, थूदेर चिल्टरन हर एंदें बीतने पर मज़े एहसास होता है कि मैं अपनी मा की ही बेटी हूँ वही सेंटिमेंटालिटी, वही मैडनस तो मैं जाना है, लेकिन कहाँ? आपने अभी तक जो भी किया उसके लिए मैं आभारी हूँ पर अब और नहीं रुक सकती, जाना है इस बच्चे को लेकर तुम कहां जाओगी? तुम जब तक चाहो यहां पर रह सकती हो यहां कोई तुम्हें परिशान नहीं करेगा यह मेरा वादा है नहीं दादा, मुझे जाना है तुम्हारी मर्जी इन्हें रख लो अलोक, दादा यह जहां का है इसे छोड़के आना जे पारवती और गणपती अपड़ना और विनायक किसी की भी पराह तुने मिले या ना मिले यह तुम्हारे साथ और तुम इसके साथ हमेशा होने चाहिए खुश रहो ऐसा करूंगी तो भागवान भी मुझे माफ नहीं करेगा साथ ची का संजो यह सब तुम्हारे और तुम्हारे बच्चे की लिए कर रहे हैं आप ने इस बात का खुलासा पहले क्यों ही किया किस वजे से आपने पुलिस के पास शिकायत दरज कने से पहले एंपी टीवी को बताया स्टीफन थामस यहां के बहुत बड़े नेताओं में से एक हैं इसलिए पुलिस में जाने से पहले मैंने एबाद चानल में बोलने का फैसला किया यह शुर अब थिस? हुम करेस इस गृत यहर्पी अशादी में काम करने वाला हमारा पड़ोसी ही मेरे बच्चे का बाप है यही मैंने गाउवालों को बताया लेकिन सच वो नहीं है यह यह स्टीफन थामस का बेटा है अश्रे में ही में इसे जनम दिया स्टीफन बरसों से मेरा शोशन करताया है दुन्या की नजरों से दूर आश्रे की आड़मी इस तरह के बहुत से काम बहाँ चलने है यह मैं जानती हूँ इसका मतलब है कि आपके मुताविक यह कोई पहला हाथसा नहीं है अगर ऐसा है तो आपने आप्चों हमत दिखाई है उसे क्या आपको लगता है कि स्टीफिन जैसे खतरना क्रिमिनल के खिलाब आवाज उठाने की और लड़कियों को भी प्रेड़ना मिलेगी तेरे मुमे कीडे पड़े कल्मुई वरे 17 यर ओल लड़की कैसे तो क्या खरचे हो सकते है जानवी इतने सारे पैसे कहा खरच कर दिये तुमने ममा प्लीज चॉस्ट फॉप शाउटिंग अट मी मिरी सर में दर्द हो रहा है क्या हाबात है मा और बेटी के बीच फिर कोई जगड़ा हुआ लड़ली बेटी को बाप ने जो क्रेडिट कार दिया है उसका स्टेट मिलता है पॉन ही दो लाकर कोड़ा है इसने बॉबी में इस तकी प्रिया, प्रिया मैं इससे बात करता हूँ तुम लिविंग रूम में जा और स्विच ओन नपी टीवी उसमें तुम्हारे लिए एक गिफ्ट है क्या है? जस्ट गो, आल डॉक्टर बॉबी, प्लीज, मत बिगारो इसे मैं पहले भी बोल चुका हूँ उल्टी सीधी चीज़ें चड़ा के मास से बहस नहीं करनी चाहिए जब हूश में नही रहतिया के पार लोगोफ़ा है अजाए? पूबी भगी, भेलो भगी, भगी, भगेलो भबी भबी, भबी भबी, भीच कम टीक सका मिलेंगे भबी, भबी, भब ró प मो तो, बुप्डवी, भीच गेलने लोको डिर दो डियात लुशेट लुब है कि अज़ा रहे हैं कि आई यू एफ के बड़े नेता स्टीफन थॉमस पर योन छोशंग का अरोप लगाया उन्हीं के आश्रम में रहने वाली एक निवासी ने अज़त्फन के इंपी टीवी के निउज रूम में उस पेडित लड़की ने अपने बच्चे के साथ आकर ये दावा किया है कि वो वच्चा स्टीफन का ही है उस लड़की ने ये भी अरोप लगाया है कि कहीं बार स्टीफन ने उसका योन फोशन किया है यह फिर इतना ही नह लुए भीड़ा ज़िए लुए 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 अपरोच बनावा है। अपरोच भूराओ है। हम कुछ निंहीं कर सकते सें। ट्रस भारफ। लुए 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 प्रुम्हें कि रखणारे कि रख़ सकता हूं! झाल झाल हलो भाजान कुछ करना है कि नहीं नहीं अभे कुछ मत करना बस एक इशरा भाजान बस एक इंतजार हैगा खुदाफिस खुदाफिस जीद इसकी क्या जरूत है दादा एक बाराँ कही है सुबह होने से पहले आप बाहर होंगे नहीं मैं खुद बखुद यहां नहीं आया हूँ ना यह खुद बखुद यहां से बाहर जाओंगा बडाबस को रिहा करने के लिए देव पुत्र को आना ही पड़ेगा पता है ना आने दो देव पुत्र को आने दो R.U.F. P.K.R. R.U.F. P.K.R. R.U.F. P.K.R. R.U.F. P.K.R. R.U.F. P.K.R. R.U.F. P.K.R. कर दो कर दो कर दो कर दो अग शिरु कर लो और आप आपगपी बंव प्प आप übersा दो आज तुम्हारा दिन है बिटा, जो दिख रहा है, जो सुनाई दे रहा है I.U.F.T. नई पीधी का नया चोश है Welcome home, Jatin हमारे पास वक्त बहुत कम है एक ग्रूमिंग और मीकोवर की जरूरत है मैंने एक P.R. टीम को असंबल किया है They are ready to start when you are D.D. D.D. आपने इंसिस्ट किया, सिर्फ इसलिए मैं यहाँ आया यह सब ड्रामा करूँ, इतना इसान, P.K. रामदा से I.E.F. का मुछ पर नहीं है And you know that One year, one year मैं इनका साथ दूँगा And if it still doesn't work for me, I'll leave Hmm, okay Where is Jhanbi? एक्जाम सर पर है न इस घर में लोगों के शुर शराबे की वज़े से कॉंसेंटर्ट नहीं कर पा रही थी इसलिए फिर से होस्टल चली गई तुमारे रूम की साफसफाई हो चुकी है No, not here मैंने एक विला हाइर किया है At my own expense I'll be staying there Stephen तुमने मुझे पहचाना रामदा साप के सामराज्य में उनके खिलाफ उठी सबसे मजबूत इंकलाबी आवास साथ देने वाले दगा देने पर दुल गए तब पना दी थी अपने सियासती दुश्मन ने मैं भूल सकता हूँ बहला रामदा साप के उस पसंदीदा सियासती दुश्मन को कॉमरेड रामपाल किशन को बावानी भावी वो तो जली गई आपस में लड़के चैन लूटने वाले दो बच्चों के करण और अब देखो अपने ही घर के कागजात में हेरा फेरी का जूटा इल्जाम लगाके मुझे जेल में डलती है इससे बढ़कर और क्या बुरे दिन होंगे एक कॉमरेड के लिए सब जगह बच्चे ही परिशानी की जड़ है पांडव हो तो बनवास जाओ कौरव हो तो आखों पे पट्टी बांद के चलो अब सुना है पीके आर का बेटा लोटा आया है वो दुर्योधन है या युधिस्टिर कौन जाने आखिर कब तोड़ोगे तुम ये घुलामी की जंजीर दोस्तों आने वाली पीड़ी तो कम से कम चैन की सांस ले कौन सा गाना? श्यें कोई भी गाय गाने वाले का खुट का कहिलाने वाला गाना यारों का भी गाना, कौमरेट का भी गाना हौज तो आयई यूव वाले भी भूल गाना यहान गांदीजी तक को Ius अले भूल गये अब ये आंदोलन का इंकलाबी गाना कौन याद अखेगा? गाव ना कॉमरेट, वो गाना हम भी तो सुनें What's with your hair and glasses? You look like you're on for a stand-up comedy act This is the world's biggest comedy, babe It's called the Indian politics अरे, बच्पन में मैं ही उसे स्कूल ले जाता था मुझे देखते वो कापने लगता था वो सब आगे, आगे? चलिए, चलो चलो Jatin, all the best हम लोग यहीं कंट्रोल रूम में रहेंगे राइब बनीद देज़ प्रिया, राइब बनीद देखते राइब देखते राइब देखते राइब अटाइब खेते राइब एक दम पीकेर की तरह है, शान से चलके आ रहा है ना? बदा अताली हुआ है! नमस्कार, नमस्कार जतिन, नामस्कार, देट सो साल पुरानी, बढ़िया, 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 परंपरा पालने वाली, एक पार्टी को मारदर्शन देने का सौभाग्य मिला, इसलिए सर्वेश्वर का और उससे ज्यादा, आईउएफ के हरेक नितागन का और कार्यकर्ता का मैं अभारी हूँ अरी ये किया, ये तो हिंदी भी नहीं बोल पाता भाई, तो क्या हुआ, हमारे हाई कमांड में जो हैं वो सब हिंदी अंग्रेजी सीकर थोड़ी नेता बने, चप चाप देखना, मुझ पर विश्वास करने वाले आप सभी के लिए मैं अपना पूरा जीवन समर्पित करता हूँ, ये मेरे लिए एक महत्वपूर्ण उत्तरदाइत है, कि अधिए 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 आएपेड के बन कर दिया, अच्छी हिंदी नहीं है न जैसे ही मैं यहाँ लाइंड हुआ, मेरी पहली मुलाकात यहां की एक फेमस इमेज मैनेजमेंट ग्रूप से हुई उन्होंने धोती पहनाना सिखाया मुझे, हिंदी बोलना भी सिखाया मुझे डाड से सिमिलारिटी होने के लिए मेरे चहरे पर बदलाव ले आए वो लोग पके हुए ये बाल, at least some of you may have realized, मेकप है ये चश्मा, I don't really need it दोती पहनना जाने बगेर, हिंदी में बात करना जाने बगेर PK रामदास का बेटा जतिन रामदास, आप लोगों के सामने खड़ा थोड़ी होगा मुझे दोती पहननी भी आती है, और विरोधियों की दोती उतारनी भी आती है मुझे हिंदी बोलना भी आता है, और जरूरत पढ़ने पर दो-चार गाली देना भी आता है लेकिन, लेकिन, आई-उ-एफ की नेता बनने का मैं काबिल हूँ, मैं उस लायग बन गया हूँ, ये मुझे यकीनन साबित करना होगा इसके बावजूद, एक बात मैं जरूर कहूँगा डायट के जरीए, आई-उ-एफ ने आज तक जो भी नाम कमाया है, उसमें छोटा सा ही सही, मेरा भी योगदान है वो क्या है पूछिए, गर्ल्स, पूछिए, ये ऐसा वत्त है जब आप लोगों की आवाज गूजनी चाहिए, गो ओन, आस्ट मी वाइ, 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 विकॉस, बिना मा के पलने वाला एक बच्चा होने के नाते, बोडिंग स्कूल और विदेश में तड़ी पार किया गया एक बच्चा होने के नाते, हमेशा अकेलापन महसूस करने वाला एक बच्चा होने के नाते, अपने बाप से मिलने के लिए जित करने का और उनकी गोद में खेलने का मेरा हंग बनता था, लेकिन वो मैंने त्याग दिए, इस राज की, इस पार्टी क और आप लोगों की सेवा करने के लिए, पीके रामदास को जो कीमत चुकानी पड़ी, वो उनके बेटे का मासूम बच्चपन था, और मैंने वो दे दिया, मैं आप लोगों को किसी और से विलाना चाहता हूं, अब तक शादी नहीं की, इसलिए उसे पत्नी नहीं कह सकता, लेकिन हर माइने में वो मेरी जीवन साथ ही है, मीट जैक्लेन, जैकी, क्या, से हलो, गोरी मेम सूपर है, लेकिन गोरी मेम से भी जादा हमारा भाई गोरा है, हाँ, यही तो आई वे, हूँ, So that's it, जो आई वे के साथ हैं और जो खिलाफ है, उन सभी के लिए मैं यह कह रहा हूँ, आने वाले चुनाव में जत्तिन रामदास भी लड़ेगा, पीके रामदास का बेटा बनके नहीं, इस टेट के सभी परिवारों का बेटा बनके, सभी भाई बेनों का भाई बनके, और सभी यारों का यार बनके, मैं यही रहूँगा, हम जीतेंगे, हमी जीतेंगे, जै हिंद्ध! जीतेंगे, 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 जी पैसों की तुमने जो प्रॉमिस किया था वो फंड बर्मा साहब जा तिन रामदास आएगा कहा था मैंने जा तिन रामदास आगया फंड आएगा कहा था मैंने फंड भी आएगा झाल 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 झा झाल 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 करें जाल ए गोई आरा है रच्टान रच्टा राड़े बंदू क्यार सा बंदर ने कर जाओ जल्दी झाल बाइ झाल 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 याल झाल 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 वे, से अलवावा beginner! ँरविक बढ़ा कृशिक हुआ, हैसे केलगार का ठीकर घृषिकी किन हुआ खिरा, टीकर superintendent? मर्ट की तरह लाड एक और एक तेरे बारे में बाउत सुना है तिखाज क्या उखार सकता है अमर मर्ट मार दिखाज पार जिखाज बार अल क्लिया और क्लिया तीनों का हो गया खुदा निगेबान भाईजाम निगेबान साइद पुदा झांट पुदा निगेबान अलिगेबान तो जो भुदा निग्एद तीख मीबान पुदा पुदा फूदा आपदुल Bobby, listen, we were attacked and it was Saeed, Saeed Masood. Who? Saeed Masood, he leads the most powerful mercenary hit group of Asia. They didn't target our consignments. They took out all three, but who did he did, he didn't know. And the cargo? Gone. And there was strange demand. And you won't believe it. Seven days. Seven days in the end, Stephen Thomas will be able to get out of jail. Stephen? In jail? Why? For what? Bobby, we can't deal with Masood's group. If they don't understand their demands, then it will not only be the funding of the future, but if the money is lost, they will be able to get out of jail during the federals. And remember, you have only seven days to release, Stephen. Seven days. Bobby, what happened? Give me one good reason, not to kill you. Fedor, I can fix this. I will fix this. I will make you another time. I will take you one good. करेंगी गारी है ये पार्टी मेरे साथ रह सकता है तो रह नहीं तो सबसे पहले तुझे नीचे धकेल के तेरे उपर ही मैं कि रूंगा समझ के आना वर्मा तुझे कैसे बता कि मैं यहां हूँ दुनिया वालों का इलाज तुम्हारे अस्पताल में और तुम्हारा इलाज यहां आईरुएद में होता है मैं यह नहीं जानता क्या हां खेचाई बनकर मुद्देपया गुरू राजनीती में हाथी जब मस्त हो जाता है तो उसे मीठा खिलाते हैं क्या या तो हाथी को महावत की सुननी होगी या उसके मस्तक पे मार के गिरा दिया जाए यही तो सही तरी का है ना स्टीफिं के बारे में बोल रहे हो वो ना हमारे काबू में रहेगा और ना ही तुम्हें मिलेगा बेगार में पहाडी इलाके से एक और क्रिश्चन सहीयो की पार्टी को क्यों पाले हैं तुम्हारा मतलब मैं अच्छी तरह से समझ गया वर्मा वैसे मेरे लड़के हैं वहाँ सेंटरल जेल में लेकिन अगर जेल में ये काम किया तो कम से कम उमर कैद है इसलिए रकम बहुत बड़ी होगी एक पूल इस तरफ और उस तरफ दोनों के लिए होता है ये पूल भी उसी तरह चलेगा निक्टा तो सुपारी पार्टी की तरफ से मिली या भासकरवाई की तरफ से स्टीफन भाई तुमसे हमें कोई दुश्मनी नहीं है लेकिन उपर से ओर्डर आया है उससे टाल नहीं सकते हैं ना हम लोग खून करने को ओर्डर है बोलो क्या करें खून करने का हुकम है तो खून करना चाहिए सर वो मंगलारूस के आदमी स्टेफन को करपेंटर रूं के अंदर तो फिर वो शटर को बाहर से बंद कर दो सर बंद कर दो वो खून कर दो तो खून कर खून करून कर थान कर दो पहो जाून झाल जाल जाल झाल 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 जानता हूँ लेकिन मेरे मार्शल आर्ट्स में वार की गिंती नहीं, गहराई की एमियत है बास कर रहाई से बोल देना, स्टीफन से डरने की जरूरत नहीं, अब मैं राजनीति में नहीं हूँ अबलेस कॉबला स्टीफन, मैं तुमसे माफी मांगने के लिए आया हूँ आयूएफ और हम सब ने तुम्हारे साथ तका किया है मॉबी ने हम सब को बहका दिया था अब राम भाई का बेटा आ गया है और उसे पब्लिक सपोर्ट भी है यकीन करो, तुम्हें पार्टी कभी नहीं छोड़ेगी मुझे पता चला यहां क्या क्या हुआ वो भासकर राई की कर्तूद लेकिन तुम्हें बाहर निकालने के लिए मैं पूरी ताकत लगा रहा हूँ स्टीफन तुम बस मॉबी से चोकन ना रहना वो साप है, जहरी लासा तुम्हें सीधे रास्ते से आने जाने की आदत है मगर मॉबी जैसे आदमी को सीधे तरीके से नहीं मार सकते फिर कैसे मारे वर्बसाब? आ, बताता हूँ बचपन में एक रेल की पटरी के एक तरफ मेरा घर हुआ करता था और दूसरी तरफ मेरी स्कूल साथ पढ़ने वाला तैसिल डार का बेटा नासूर था परेशान होकर मैंने उसे एक दिन पीट डाला बड़ा हंगामा हो किया स्कूल वालों ने पिता जी को बुलवाया वो ठहरे छोटे मोटे बनिया किसम के आदमी ब्याज का धंदा जमीन की लेनिन और दारू की भटी भी चलाते थे जो तैसिल दार के सहियों के बिना मुम्किन नहीं था मामला एक हद तक ठंडा करके हम दोनों पट्री के पास से घर लोट रहे थे मुझे चुकचाप माईश चलता देख पिता जी ने कहा बेटा महेश हमसे भी कोई ज्यादा शक्तिशाली कोई हमसे ठकराने आ जाए तो उससे लड़ने का एक सलीका होता है बेटा अब देखो वहां से रेल गाड़ी आ रही है माननो कि तुम तैसिल दार के बेटे के साथ चले चाहरे है उसने बहुत परेशान किया है तुम्हें और उससे बहुत नाराज़गी है तुम्हें वो कमीना नार है ऐसी खाहिश है तुमारे मन में तो हवा खतिम ये चलते चाहँ दूर से रेल गाड़ी आती होगी तुम उसके साथ हसी मजाग करते हो, मैं मस्ती से चलते जाओ जैसे रेल गाड़ी पास आए, उसे हलके से कोहनी मारो और धकाते दो खेल खता हूँ, हम पे कोई शक नहीं करेगा और रेल गाड़ी अपना काम करके चली जाएगी राजनीती में आज भी मैं पालन करता हूँ, पिताजी के उपदेश का अगर तुम मेरा साथ दोगे ना स्टीफन बॉबी को मैं उसी तरह ठिकाने लगा दूँगा आपका मश्वरा तो अच्छा है वर्मा साब लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम है आपका बाप नहीं है, मेरा बाप तो कौन है तुम्हारा बाप वैसे वो पी के रामदासी है ऐसा सुन जो देखो डरने की कोई बाद नहीं है, जो भी है साफ सा बता दो तब उन्होंने वैसा करने के लिए कहा, हमने किया अब ऐसा करने को कह रहे हैं, हम ऐसा करेंगे जो भी करेंगे फाइदा हमारा ही है लेकिन अगर अब मैने बात पल्टी तो क्या वो मुझे और मेरे बच्चे को छोड़ेंगे तुम खामकार डर रही हो पड़ना कोची जाकर ये काम हो जाए उसी रात की फ्लाइट से तुम्हे और बच्चे को मैं दुबई बेज दूँगा वहां तुम्हारे लिए नौकरी, रहने का इंतिसाम और दास हदार देर हम माहिने की सेलवी, बस ना? फिर भी दूपए तक मेरा और बच्चे का के लिए जाना अरे मैं भी वहां जल्दी पहुंच जाऊंगा ना तुम ज्यादा कुछ मत सूचो वहां जो कुछ भी तुम्हे बोलना है मैं लिक कर देता हूँ उस दिन की तरह अच्छे से रटकर बोल देना, ठीक है? तुम्हें नीकल रहा हूँ, गाड़ी पेज दूँगा अलोक, एक बार बच्चे को नहीं देखोगे आज तो मुझे बहुत से काम करने बाकी है फिर कभी आकर देख लूँगा यूचे की ता हरा अड़ा भूरार भूरा और मुणा जेक को अच्छे कोत्ता है अच्छे कर दूँगे, यूड़ी ऑफराया, थातहरा थाच्छे आज बाले अच्छे को नहीं पारने एंगा टेसर शेल से रहां लड़ी एंगा इदो नो पत्रा रहर एंगा, not just LSD, वीड, कोकेन, M.D.M.A. हेरो हिंग दिने थे क्यों दिसाइन अट्राइसे, अच्छों मैं, प्लीज गूँए. मैं उस से अखेली में बात कना जाहती, शौद. सुबज हब मुझे कॉंटक्ट नहीं कर पाई, तब होस्टल बॉर्डन पानिक हो गई और पुलिस को इंफर्म कर दिया, M.A.M. ये तुम्हे कहां से मिल रहा है? ये तुम्हे कहां से मिल रहा है? आपका दो upright at you correct! और नो तिको और को में से तुम आपली बार नहीं है कर दिए जान्यूर्चत Super反ounds इस से बार में भीट अपहर पकड़े जाने पर जब खुथितना जवाब नो हो तब मा और बाप रिल्साम नहीं लगाया करते और बाप You know what happens to me in that house? वहां में क्या बुगत रही हूं कोई अंदाजा है तुम्हें? बॉबी, यौर बॉबी He treats me like a sex toy What? जानवी, कुछ भी बोलोगी तुम Bobby ते तुम्हेरा सगी बेटी से स्यदा लेकिन मैं अभी कोई बच्ची नहीं रही जब कोई मुझे छूता है तो उसके मन में क्या है वो समझने की मैशारिटी है मुझ में Help me, Ma Help me out of this और मेरा कोई नहीं है जानवी, मुझे अगा जानवी, मुझे बेटी मेरे बच्चे का बाप Stephen Thomas नहीं है Stephen तो मेरे सगे भाई से भी बढ़कर है Stephen भाई साब से और आश्राय में रहने वाले सभी से मैं माफी मांगती हूँ शरत आस्क हर किसने उसे धंकी दी थी I need a name तुम पूछो सहने वाले Stephen भाई साब ही थे मतलब बिना किसी जरूम के Stephen Thomas जील की सजा भुकत रहे है यह कहना चाहती है Stephen भाई साब तो दे उर्ता है जितने जदी हो से के उन्हें जिल से बाहर छोड़ देना चाहिए इससे अछा काम तो पिंपिंग है संजीफ I'm gonna burn each one of these awards and citations हमारे कितने सपने थे इस चानल को लेकर And look at you Politicians के Influencer Media को कैसे बचाना है इस टॉपिक में पेश्टी करने वाले Dr. Sanjeev Kumar CEO NPTV अरुन्दती पिछले 15 सालों से हमें एक साथ रह रहे है इन 15 सालों में हमारा स्टेट जिस तर से बदला है उस तर से कोई स्टेट नहीं बदला Times have changed, so have we 45 क्रोर्स की NPTV की आज की liability है जो पैसे देता है उसके तलवे चाटने के अलवा इस देश की मेडिया कुछ नहीं कर सकते Idealism, my darling, is dead तुम सो ही नहीं I'm, I'm sorry, Priya अब तक तुम सारी बात जान गई होगी न Stephen जेल से छूट जाएगा और कोई रास्ता नहीं क्या हुआ तुम्हें जानवी, जानवी के एक्जाम्स कब खा तुम आने वाले प्रिया, प्रिया, मैं यह जानवी, मैं प्रिया, मैं... तुम्हें बताना ही चाहता था, बट ज़िए रग्स, मैंनो से सम्झाने की कोशिष की, I tried to help her, but everything I said, just नेरी बच्ची को छूएगा तु, मेरी बेटी को तुछ पर विश्वास गिया मेने, I trusted you, hereby, मेरी बेटी को, मेरी बच्ची को छूएगा तु थो, मेरी बेती नहीं है तेरी बेती है, so frankly, I don't see a moral issue here, you're welcome to do what you can, अपने छोटे भाई से बोलेगी बोल या अपने वर्मा अंकल से बोलेगी या भिर जाके पुलीस को बोलना है बोल लेकिन उससे पहले प्रिया तेरी बेटी इस शहर के कितने ड्रग पैड़र्स के कॉन्टाक में है ये भी ही तो सबको बोलना पड़ेगा उसने उनके साथ जो बात की और जो ड्रग्स करीदे उनके रेकॉर्ड्स मेरे पास है सिर्फ वही काफी है उसे नार्कॉटिक्स केस में अंदर करने के लिए शी टॉन्ड एटी इन लास वीक राइट सो कम से कम छे साल वो जेल जाएगी वो थे जो इफ यू आस्क मी हम आज यहीं पर इसे भूल जाए तो बहतर होगा ऐसा ना करके अगर इसे लेकर समस्या कड़ा करने का तुम्हारा प्लान है तो जैदेव और पी के रामदास को जिस तरह मैंने रास्ते से आटाया वैसे ही तुझे और तेरी बेटी को कैसे आटाना है वो भी मैं चांद रहा हूँ अब स्टीफन को यहां लाने की क्या सरूरत है पच्ची साल के बाद आव आपकी ऐसी तो क्या मंदद करने वाला है मेरे बच्चे हमेशा मेरी बातों के मताबिक चलें ऐसे जिद मैंने कभी नहीं की जब तुमने जैदेव से शादी करने का फैसला किया तब मैंने मना नहीं किया वो इसलिए नहीं कि वो मुझे पसंद था इसलिए कि वो तुम्हें पसंद था लेकिन जैदेव नहीं है बॉपी मेरा जी घहरा रहा है बेटी कभी भी तुम्हें ऐसा लगे कि तुम्हारे सामने तुम्हारी दुम्हारी दुम्हारी तबाह हो रही है तब मैं रहूं या ना रहूं तुम्हारी बद्द के जिए सिर्फ एक आदमी होगा स्टीफन तुम चले जाओगे तो अमारा क्या होगा सब लोग है ना रोजी, फूल मती मौसी और दीदी लो और अगर गया भी तो सब के लिए जनम दिन पर क्रिस्मस पे, दिवाली पे सब के लिए तौफे बेजूँगा दादा चुनाओ में आपके बदले मैंने इसलिए खड़ा होना कबूल किया क्योंकि यहां आपकी शुरू की गई बहुत सरी योजनाए है वो सब रुकनी नहीं चाहिए ना आपके गयर मौजूद्गी में वर्मा और दूसरे लोगों ने मिलकर अपने कुछ लोगों के जरीए यहां नलंपली का काम का जाड़तना चाहा है अब यह सब हम उनकी हवाले कैसे कर सकते हैं ददा ददा मुझे आपका श्रवाद चीए चलो खुश रहो तो मैं जरा पार्टी ओफिस होकर आता हूँ बच्चा ठीक तो है ना जी जी दाता अपर्णा का बच्चा अच्छा तो है ना हाँ अच्छा है चलो अच्छा है जाओ हाँ हाँ स्टीफन में आप्रिया मुझे तो में आप्रिया तो में आप्रिया रामदा साब ने मुझे बताया था कि कभी न कभी ऐसी एक मुलाकात जरूर होगी और इस मुलाकात के लिए यही सही जगे है यह चर्च यह सेमेटरी हम दुनों के दिल में रामदा साब के लिए एक ही जजबात है प्यार और इंज़त के उनका परुसा खाना खाकर मैं बड़ा हुआ हूँ उनके हैसान के बदले मैं कुछ भी करूँ वो कम है आज मैं जो भी कहूंगा तुम सुनोगी यह मैं जानता हूँ मेरा बाप जो बच्पन में ही मर गया था उस पर नेक्सलाइट और नास्तिक की मोहर लगा कर यहां कब्रिस्तान में ज़रा से भी जगे नहीं दी इस चर्च ने आखिर में उनकी लाश को कहीं और दफना न पड़ा और देखते ही देखते चर्च खंडर बन गया बारा साल की उमर में जब मा मरी तो रामदास सहाब मेरे सामने प्रकट हुए एक मसीहा की तरह मैं चाहता था कि हमारी इस मुलाकात का एक कवा भी होना चाहिए मेरी मा प्रकट है एक और बात कहनी थी तुमारी बेटी के सारे काल रिकार्ड मेरे पास है मैडम सिटी के सारे ड्रग पेडलर्स के साथ जानवी कॉन्टैक्ट में रहे हैं नगी डरों नहीं मैंने फार फाइल नहीं किया जैसा मिलना है वैसे मुझसे मिलेगा मैं बुलाओंगा जब कैंटी बजेगी तो बुलाओंगा अपनी सारी परेशानिया मुझे बता दी ना अब जाहो मैं सब देख लूँगा अब मैं लौटके नहीं आओंगा फादर शायद फिर कभी मिलेंगे भी नहीं मैं एक ऐसा सवाल करूँ जो मैंने तुम से पहले कभी नहीं किया तो जवाब दोगे पंदरा साल की उम्र में यहां से जाने के बाद लौटने तक 26 साल तुम कहा थे यह सामने जो इशू मसी हैं इन्होंने गलिलिया से जाने के बाद बाकी के 18 साल कहां गुजारे थे उन्हीं के लिए पूरा जीवन त्यागने वाले आपने कभी पूछने की कोशिश की जब वो जवाब देंगे तब मैं भी जवाब दोंगा अब अगर मैं आपसे एक ऐसा सवाल पूछू जो मैंने पहले कभी नहीं पूछा था फादर तो आप जवाब देंगे पी के रामदास उर्फ पी के आर क्या मेरे पिता है तुम चर्च में जाके अच्छे से प्रे करो स्टीफन जाओ रामदास मुझसे मत चुपाओ क्या वो तुम्हारा बेटा है रहने तो जवाब नहीं चाहिए नहीं आप जवाब मत दीजे माई सान अब अगर लोटने का इरादा नहीं है तो यहाँ कंफेशन करके मन का शुद्धी करन करके जाओ कंफेशन तो किये हुए पाप के लिए होता है ना फादर जो करने जा रहे हैं उसके लिए तो नहीं न गॉड ब्लेस अंग प्रेस दे लॉड अल्वेस गॉड ब्लेस यू माई जाए हाई ओ रभा जिस गाल को मेरे हाद चुने चाहिए उस पर हुए क्या होट है सर जी ये एरिया इतना ठीक नहीं है जरा संबालिएगा क्यों बिना वाज के करने के लिए कह रहे हो चल बे सर जी अगर कुछ प्रोब्लम भी तुम्हें हान बजाओंगा ओए छड़ो है उसकी कोई जरूरत नहीं है तो खाना खा गया और आराम से आना है मुन्नी बदनाम होगी आज मेरे लिए कितने दिनों की तमन्ना है गाउमती एपिसोड बार बार चला के देखता हूँ लाइट ओन ही रहने दो तुम्हारे लिए प्रोब्लम तो नहीं है ना इंतजार की कड़ी अब खतम है कबाब में हड़ी मैं देख क्याता हूँ जानू हम यू गया हूँ आया प्रोब्लम तुम्हारे लिए प्रोब्लम तुम्हारे लिए प्रोब्लम तुम्हारे प्रोब्लम तुम्हारे लिए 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 तुन्हें राम्दास साब के परिवार के साथ खिलवार किया, वो मैं नहीं सह सकता. मेटा मदनप्रकाश, मैं हेड नहीं हूँ, हेड काट डालता हूँ. नहीं सह सकता. भॉबी ने जो वादा किया है, वो फंड्स नहीं मिले तो, मैकसिमम एक महिना, अधिवाइस, विलाफ तो शट्शो. मुझे लगता है यही से ही रहेगा. कम से कम इस फ्रस्टेशन से तो बच सकते हैं. कहना हासान है. स्टीफिन, वाट दा हिल? हाँ, सच बोलना जिनका उसूल होना चाहिए, वो सिर्फ जूट के सहारे जीवन बेता रहा है. वाट दा हिल? स्टीफिन, वी ओव यू एन अपॉलोजी. अपरना कि यह कंफेशन्स को जेन्यून सबश्ट राजनीती और मीडिया, एक हड़ी के टुकड़े को दोनों तरफ से चूसने वाले दो भेडिये हैं. कुछ दिनों के लिए उस हड़ी के टुकड़े का नाम था स्टीफिन थॉमस. इट्स आल राइट. एन पी टीवी का एक फंडिंग इशू है यह मैं जानता हूँ. बिमल नायर जिसने फंड देने का वादा किया था वो मुकर गया. तुम्हारा कर्जा मैं अभी चुका दूंगा. लेकिन आज के बाद प्रिदर्शनी रामदास जो कहेगी वही होनी चाहिए. तुम्हारी एडिटोरियर पॉलिजी. And your first assignment will be the comprehensive coverage of a press conference. कल शांग पांच बजे press club में, जतिन रामदास और प्रिदर्शनी रामदास एक साथ press conference करने वाले हैं. Stephen, NPTV के funding issues जैसे आप समझते हैं वे... You have a message. 45 crores? Happy? और ये डील, NPTV के CEO, Dr. Sanjeev, और Chief Editor, Arundhati Sanjeev, और Magna Group के चंडी के साथ नहीं है. मेरे साथ है. This deal is with the devil. Stephen, शर्ट पे खून का दाग? किसान होना, मैडम, कुछ खर उखाड रहा था. जदीन, तुमारी गाड़ी में एक बॉक्स है. उसमें चुबी फोल्डर्स और फाइल्स है, वह तुमारे लिए है. दीदी, हालो? अब्दुल, मेरा यकीन करो. स्टीफन आक्टिव पॉलिटिक्स को हमेशा के लिए छोड़ चुका है. पूरा आयूएफ, मेरी मुठी में. चतिन रामदास, PKR's son is my puppet. I promise you, तुमने जो पैसा खोया है, वो सूथ समीथ मैं लॉट आ दूँगा. We are on. Just move the funds afresh. हाँ, बोल. वोजब आपे. This movie encoded by DesireMovies.shop इन डॉकिमेंस की कोपीज, मैंने एन आइए और अंटी-नार्कोटिक स्कॉर्ड के हवाले कर तिया है. Indian Penal Code, Chapter 17, Offences Against Property में शामिल 84 Section के, हर एक सिंगल सेक्षिन के मुताबिक, विमल नायर एक अपराधी है. Drug Pedaling की बात कहूं तो, NDPS Act के हित्यास में ही, ये शक्स एक Classic Offender है. वो Land Deals इसमें दीदी का नाम है, भले उनकी जानकारी के बगएर है, फिर भी उनके signature के जरिये उन्हें भसाए गए illegal Deals की निश्पक्षता से inquiry होगी, इस गल्दी की जो भी सजा होगी, उसे मैं और मेरा परिवार सुईका करेंगे. Mr. Vimal Nair is an anti-national criminal. वो Land Deals तुने सुचा मुझे दगा देकर तु महा राज करेगा. अगर मैं तुझे बुलाना जानता हूं, तो तुझे खात्न करना भी जानता हूं. तुझे किसने कहा कि तेरे बुलाने पर मैं आया हूं? मैं आया हूँ अपने भाई के कहने पर अब्दुल जस्ट जस्ट केट में तो मॉल्डीवस एक चौपर, स्पीड लाउंच, एनीधें वहाँ से आल फाइड माई वे तो दुबाई मुझे थोड़ी सी महला तो इस बीच मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा मैंने कहा थाना बॉबी अच्छी तरह सोच समझ कर ये खेल शुरू करना अब यहां से जाने के लिए तुम्हें फेडॉर की मन्जोरी चाहिए और ये बी बैक तुनाइट वर्मा जी इन फाइलो में जहां जहां बिमल नायर का नाम है वहाँ वहाँ महेश वर्मा का नाम भी मौझूद है फिर भी मैंने इसका खुलासा क्यों नहीं किया जानते हैं आपके 40 साल के सियासती तज़ुर्बे की मुझे जरूरत है आज से मेरा कहा मान कर अच्छे बच्चे की तरह मेरे साथ रहेंगे तो इन फाइलों की ओरिजिनल कॉपीज दुनिया के सामने आए बिना मेरे लौकर में सुरक्षित रहेंगे विल्कुर ऐसा ही होगा बेटा अच्छा वैसे एक बात कहना तो मैं भूल जाए पुरानी वो रेल की पट्री, घर, स्कूल, सामने आने वाली रेल गाड़ी, हल कैसे कोनी मारना और धक्का आपकी ये पुरानी फैमिली ट्रेक मुझ पर आजमाने का मन करें तो पहले से बताईएगा, ओके? स्टीफन थॉमस का बाप कौन है, ये जो आपका शक है, वो रहने दीजे मैं स्टीफन का ही भाई हूँ कल सुबह एरेस्ट फॉरेंट के साथ, एन आईये टीम मुंबई में लेंड करेगी उससे पहले मुझे वो चाहिए, वो भी जिन्दा वो जएगाप साथ झाल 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 झा की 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 एाक एाय रका भायवा एाय वायव एाय रायवा मैं। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आग दो झाल आग झाल लुब वाँ कि भूब वाँ करूई वाँ हुआ। अट लुब वो, आए, आए, आए! वहांदो नहीं कोई भी इस भंदे में गलती भी है सही जी भरके अप चीले भी रे तिपारे की दादेरे रोके न कोई हमको यहाँ सारी जंजद भूला देरे वाइ एंगारा मंचे बाजे ऐंगे उखयाव ! ओन्यारारापतारा नचे नचे भाए दूंदड़के ॐंदड़के थिवाने साले राजगे लटहे प्ड़के राजे नचे धे ऑतारा मंचे फिविदो GIS भाए दूंदणरूके दिवाने सारे रखतारा, नचे नचे डंकारा, बाजे बाजे, आक्टे, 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 हाँ अर्णाक зовत Bennett अर्णार्व अर्णाइ दोग्स मेचेट, आक्टे अर्णारि, आक्टे, हुआ खित वेंग taşणे अर्णार्व अर्णार है झाल झाल टाल झाल स्टीफन प्रिया बॉबी मेरे सामने मुझे क्या करना है उमार दो से बॉबी, तुने कभी शैतान को बाइबल सुनाते देखा है इजीकेल 25.17, Old Testament बुरे लोग अपनी खुदगर्जी और कठोरता की वज़े से सत्य के मार्क पर चलने वालों पर चारो तलब से हमला करते है इस अंदकार की गहराई से उन अच्छे लोगों को बाहर निकालने वाला पुण्यात्मा हो जाता है क्यूंकि वो वाकई अपने भाई बेनों का रक्षक और राभट की उन भीडों का मार्क तरशक बन जाता है इसलिए मेरे अपनों को जहर देकर मिटाने की कोशिश करने वाला चाहे कोई भी हो मैं जाला मुखी की तरह उन पर फट पड़ूंगा और मेरे बदले के लावा में जब वो जलेगा तब उसे पता चलेगा कि मैं ही उनका राजा एक मात्र राजा बीमल नायर की मृत्ती हो गई केरला के भूत पूर्व मुख्यमंत्री के दामाद और एनराई उद्योग पती बीमल नायर की मुंबई में संदेजानक साचारिय में मृत्ती हो गई वे 46 साल के थे पूलिस सूत्रों से पता चला है कि मुंबई के धारावी इलाके में अंडर वाल वालों के बीच हुए मुट भेड और गोली बारी में बीमल नायर समेथ दस लोगों की मौत हो गई पूलिस ने ये भी बताया है कि अभी तक पता नहीं चला है कि वहां क्यों और कैसे पहुंच गए उनकी लाश पोस्ट मॉटम के लिए अंधेरी गॉर्मेंट हॉस्पिटल में भेज दी गई है पोस्ट मॉटम के बाद जल से जल उनकी डेट बॉड़ी उनके रिश्टदार कभी कभी जो दाना पानी मिलता था वो भी चला गया वैसे भी मै पहु आपका बॉल यापनी विद्रा फंग प्रीजे अंधेरी अंधेरी प्रीग पुल्णी ऑगलवी उनकी जाए लॉड़ी अंधेरी आपके लॉगा व्लावी इसरह को थाना तुरी है व्लावी आज़िए यॉड़ी अज़खता पार्ड यॉड़ी आज़। न डिमेए